नमस्कार दोस्तों, स्वागत है अपपा एक वार फिर से हमारे यूटीब चैनल चरस्ट लर्न में और आज हमारे जो सेसन चलना है उसके इंडियन कॉंस्ट्यूशन भारती सम्धान के एक नए टॉपिक राजसभा पर हम डिसकस करेंगे और उस पर MCQ सॉल्व करेंगे लास सेसन में हमने लॉक सभा पर जो भी आपके प्रस्ट बन सकते है या जो भी हमसे डिसकसन हुआ हमने आप से की और डिफरेंटली आप लों को समझ में आया होगा तो चलिए आज राजसभा के जो MCQ उस पर बात करते हैं और चर्चा करते हैं तो स्टार्ट करने से पहले इसके MCQ मैं थोड़ा राजसभा के बारे में आप सभी को बताना जाना चाहते हूं कि यह राजसभा यानि जो हमारा ऺए आप जो संसत आउस इसका उपर हाॉसऊ हरा है ऐचेацद बोलते है इसको और इसका जो पहली बार गठ न किया गया था वो 1952 में किया पहली जाए charged जो राजसभा है 1952 PM में पहली बार गठ था इलि ऑफैली में किया था यानि जो इसका गठान हो था अप्रैन में होता और मैं में इस स्विप पर जो पहले बैठा को की गई थी तो राजसभा को राजसभा 1944 से बुला जाता है ध्यान नखीगा 1954 में राजसभा लोगसभा का दोनों जो बरतमान नम है वो पढ़ा है पहले लोगसभा को हाउसाँ पर बोला जाता है और राजसभा को किसी और नाम से जाना जाता है ध्या preserved laat नामों से जो बतमान लोकसभा राजसभा है वो 1954 से बोला जाता है ठीक है तो राजसभा हमारे जो हमारी संसद है उसका अपर होस है तो चलिए अब देखते हैं ससकते हैं है भारती सह्मिदान की किश अनुक्षेद के तहत राजसभा की सनष्णदा का प्रावधान किया गया है मानो नाया हरा या नॉमिनेशन, राश्पती दोरा के जाएगा, किस छेदी से होंगे, ये सब कुछ वेगरा वेगरा, तो ये सम्मिधान के किस आर्टिकल में बताया गया है, तो आपकी आप्सन क्या है, अनुछेद 79, अनुछेद 80, अनुछेद 82, तो इसको सही उतर है, वो है B, यानि सम्म अनुछेद 80, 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 अनु 245 तो बरतमान में 245 है और 250 मैक्सिमम मेंबर हो सकते हैं राजसभा में ठीक है तो यह दहना किका तो राजसभा की सनशना को प्रवधान या जो उलेख मिलता है वो आर्टिकल 80 में मिलता है ठीक है इतना एक आर्टिकल यालता किया आप लोग नेक्स प्रेशन आपका राजसभा में सहसो की संख्या अधिकतम कितनी हो सकती है ठीक है यह प्रेशन जो अभी में कुछ देर पहले डिसक्रस्शन किया आप लोगों से कि मैक्सिमम मेंबर कितने हो सकते हैं तो आप सब जानते हैं वरतमान में अधिकतम संख्या सौरी हाँ तो कितने हो सकते हैं 250 maximum जो मेंबर हो सकते हैं राज सवा में जो हमारा अपर हाउस है सदन का संसत का अपर हाउस है उसमें 250 वरतवान में 250 members maximum हो सकते हैं लेकिन वरतवान में जो मेंबर है वो कितने हैं 245 ये विध्यान रखें आप लोग ठीक है 245 वरतवान में हैं और 250 maximum member हो सकते ह है ठीक है यह विधाना कि आप लोग जैसा question आएगा उसके answer करें यानि अगर यह पूछे कि maximum कितने हो सकते हैं तो 250 और वर्तवान में कितने हैं तो 245 ठीक है यह दाज रखीगा कि यह पर राज सभा का जो होता है कॉन करता 여ind囉 है यां पर रज रर्या सवले का आपसां सब्सक्रति तो आपको यह मैं बय्तागव कि इस कोई नहीं तो आपको यह मैं बता दो कि जो कर दो कि जो जो एक इस्थाय सतन गयलाता है. ठीक है. इसका कभी भी कोई भी विट्ण नहीं कर सकता. तो जो प्रेश्ण है उसकी अनसार होगा तो दी होगा, उनमें तो जो राजिस्थाविस सतन है, जो उसे कोई भी विकटित नहीं कर सकता. जो राश्ट्पति हो, जा निरभाचा ने न इसे एक इस याद रहुत है कि आंगे देखते हैं कि राश्पतिद्वारा राश्पतिद्वारा में कितने व्यक्तियों को मनुनित कियाता है यह है कि how many members are nominated by President कितने व्यक्तियों को राश्ट पती राश्वाय कि नॉमिनेट करता है आपके आपसन है 10, 12, 15, 18 तो आप सब जानते हैं कि 12 व्यक्तियों को राश्ट पती राश्वाय करता है तो कभी गमिर यह पूछ लेता है यह सिस्टम यह जो प्रावधान के लिए गया गया तरहन आप The तो आइसे लोगों को नॉमिनेट के जाता है तो धनकी का जो राजसभा में कोल व्यक्ति होंगे उसमें 233 वरतमान में 233 एलेक्ट होकर आते हैं हर राज से हर राज के व्यक्ति होते हैं जन्सांकर कॉर्डिंग महा के राजसभा में व्यक्ति होते हैं तो वह टूटल 233 होते हैं और बारा व्यक्ति 12 वक्ति नॉमिनेट किया थे राज सभाथ जो आपको बताया मैंने कि 245 वरतमान में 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 राजसभा के 245 है 245 में 233 परतिही कि राज सफ़ाथ करते हैं जन्सां के एकॉर्डिंग करते हैं किस राज से कित्ते वक्ति भी जाएंगे राज सभा के लिए ठीक है और 12 वक्त लिए राज राज के प्रतिनिधियों की संख्या सरवादिक है जन संख्या के वड़िंग जन संक्या के वाड़िंग एंडिया का उतरप्रदेश तो 31 मेंबर भीज आते हैं उत्तर प्रदेश से राजस्वा के लिए उसके बाद मत्रतियस से आप सब जानते हैं कि 11 मिम्बर्स को भेज आता है महाराष्ट के लिए महाराष्ट विए आपको बता हुन शे 19 मेंबर भेज़े जाते हैं राजस्भा के लिए और राजस्दान के लिए आपको बता दू तो राजस्थान के लिए जो तोटल मेंबर है वो 10 यह सब आपके लिए जरूरी नहीं है मैंने आपको बता दिया आप्शन में थे बस इता दहन दखेगा कि 31 मेंबर्स को राजसभा के लिए बहे जाता है उत्तर प्रदेश के दौरा ठीक है याद रखीगा चलिए आंगे देखते है अगला प्रिशन आपका राजसभा में संग सासे छेथ से कुल कितने सरस्यों को लिया जाता है ठीक है कुशन समझ मैं मतलब जो हमारे यूनियन टेरिटीज है उनमें से कितने जो टोटल सेवन यूनियन टेरिटीज है आप सब जानते हैं तो टोटल साथ में से कितने व्यक्तियों को इन सेवन जो टेरिटीज है उनमें से राजसवा के लिए भेज जाता है तो तो टोटाल जो सरस होते हैं वह आपको पता दू चार कुल चार मेंबर्स को भेज जाता है यानि जो साथ हमाए संग साजित प्रदेश है उनमें से सिर्फ दो ही है जो की पूद चार के लिए अपने सरस भेजते हैं ठीक है एक धिली है जाना है आपको एकि जिसने तीन मेंबर हैं यानि तीन मेंबर दिली संग साजिध प्रदेश से लת जाते हैं और एक पूद्जधorig के लिए ठीक है तो पुद्धशेरी यांगे नहीं को दोड़ नहीं जाता है। बाकि जो पांच अपनी युनेंटेरिटी से नहीं जाते हैं ठीक है तो यह आदा कि दिल्ली पुदिशेरी हैं दिल्ली से तीन पुदिशेरी से एक ठीक है टुटल चार मेंबर्स को राजसभा के लिए भीजा जाता हैं चलिए आंगे देखते हैं अगला प्रश्ण आपका कि राजसभा की सरस्ता के लिए निरुटम उमर सीमा कितनी है तो मेंबर्स मताब मेंबर्स अगर बनना है राजसभा के लिए तो मिनमम आव किती रखे गई है तो बहुत ही सिंबल सा प्रेशन है और नेर्ज प्रेशन है डायट एंसर आता हूं तीस बर्स आप सब जानते है यह हेलता है कि 30 वर्स मैक्सिमम् 1 चाहिए महिं मड़ligen राज्ञा के लिए व्यक्तिक को अगर चुना आ विक शिक संहीज वर्स राज्ञा के लिए फै прокण लिए पात्र को सकता है ठीक है यह सिंपल सा कोशन है बट्याज आखिए कि यह लोग सभा में 25 वर्स है और राज सभा में 35 वर्स तो यह दोनों डिफ्रेंस को दिमाफ में आप राखें चलिए आँगे देखते हैं अगला प्रेश्ण आप देख पा रहे हैं इसके इन पर कि राज सभा के कितने सभा को दो वर्स के बाद सेवा निवर्द किया जाता है ठीक है तो एक बात यह क्लिए रहा हो गई कि राज सभा एक इस्थाई सदन है यह पहले मैं आपको डिस्टर्स कर चुका हूँ दूसरा कि कि राज सभा के ऐफ के लिए रहा है तो अप्षन के आपके वन थर्ड, टू थर्ड, वन फाइफ और टू फाइफ तो इसका जो सई उततर है तो वह है वन थर्ड बिल्कुल वन थर्ड जो पर सोते हैं राज सभा के उन्हें हार जाता है तो दो वर्स के बाद शिवा निवित्ति में रिटायर दो वर्स के बाद सिवा निवित्ति क्याता है ठिक है और दूसरी कि जो राश दवाक मेंम्ट सो टेंशेंन होते मतलब जो पुराने होते आते हैं उन मेंम्ट सब आपने लोगों ने सुना होगा तो जो मैं बेसिक सम्झाना चाहता हूं आपको बता दिया कि हर दो वर्स बाद वन थर्ड मेंबर्स सेवानिवित हो जाते हैं ठीक है अंगे देखते हैं और अगला प्रशन आपका कि राजस्भा में कितने केंसा से छेत्रों को प्रत निध इसे सिर्फ दो ऐसे केंसा स्प्रदेश हैं जो की राजस्भा के लिए मेंबर भेशते हैं ठीक है किते मेंबर चार मेंबर यह मैं डिसका सकता हूं तीन दिल्ली भेशता है और एक पुद्चेरी ठीक है तो इसका भी अंसर आपको पत्रशन आपको याद रखना होगा बहु अगला प्रशन आपका कि भारत का उपराश्पती राजसभा का पदेन सभापती भी होता है यह सब जानते हैं आप सभी कि राजसभा का जो पदेन सभापती होता है भारत का उपराश्पती वह होता है ठीक है तो भारती सम्धान में यह किस अनुच्छत में बताया गया तो जो राजसभा का सभवपती होगा वो भारत का उपराश्पती होगा ठीक है तो आर्टिकल कौन-कौन से हैं आपसन देखते हैं आर्टिकल 63, 64, 65 और 66 तो सही उत्तर क्या है इसका 64 अनुच्छे 64 में ये बताया गया है ये प्रावधान किया गया है भारती समिदान के कि जो भा ठीक है ये आपने उसको भारती समती है ये आपने अप उसको मिल जाएंगे टिक है तो उपराश्पती राजसभा का पदेन सभवपती भारती होता है ये आर्टिकल 64 में बताया गया है ठीक है चलिए आँगे देखते हैं और अगरा प्रश्टन आपका कि अखिल भारती सिवाओं का स्जिजन करने का अधिकार राजसवा को है यह सब जानते हैं आप लोग अखिल भारती सिवाओं होती न ठीक है तो इनको सिजद करने का अधिकार राजसवा को यह किस अनुक्षेद में बताया गया है तो आपको पता होने चीए बहुत ही सिंपल और कई बार पूछा गया प्रेश्ट है तो पहले ऑप्सन देख लेते हैं उसके बार प्राद दिस्कस करते हैं तो किस आर्टिकल में बता गया है कि अखिल भारती सिवाओं का सेजन करने का अधिकार राज सभा को होगा तो अखिल भारती सिवाओं जो होती है वह मैं आपको पता दूँ कि जो UPS एक्जाम है उसमें तीन सिवाओं होती है वो तीम रज़ता हों यूपेस और जो भी सेलेक्टेड होते हैं उन पर इस्टिक गुमेंट होता है लेकिन ये जो तीन पोस्टिर हैं आई-एस आई-पेस और आई-एफेस और आई-एफेस ये अखिल भारतिय सिवाओं के लिए होती हैं इस टाटिक में सिव ये दो पोस्टि आई-एस और आई-पेस बाद में बारत की इस तन तक बाद आई-एफेस को भी अखिल भारती सिवाओं में जोड़ दिया गया बास द्याना कि अखिल भारती सिवाओं करने कतिकार 312 में राज सभा को प्राप्त हैं यह आगे देखते है अगरा प्राशन है आपका अनुच्छे 299 के अनुसार राज सभा को किस प्रकार किस शक्ति प्राप्त की गई है ठीक है तो पहले मैं यह बताना चाहूंगा आप लोगों सब कि राज सभा को दो इस दो आर्टिकल यानि 249 यह आप देख पार है यह 249 और 312 जो अब मैंने आर्टिकल के माद्धम से कानुन मनाने के लिए संसत को बोल सकता है तो इस दिसकस करते हैं प्राशन पर जो है तो आर्टिकल 249 की एकॉर्डिंग राज सभा को किस प्रकार किस प्राइब की ठीक है पहला काउन साह है अकिल भातियस ज़ाग करने के लिए तो डिफरेटी कि यह 312 में है ठीक है फिर दूसरा राश्टी महत पर कानुन मनाने की सकती या तीसरा राश्टी आपात के समय बदाने की कुछ सकती नेशनल में इनसी लगती है तो उसमय कुछ कार कर सकता है ठीक है और डी इनमेस कोई नहीं तो जो 249 आटिकल में बताया गया और नैशनल जो कुछ इंपोर्डेंस कार में राश्टी महत के जो कुछ मुद्य होंगे राश्वा के विषय में राश्वा के सम्मंदित राज में सूची में जो बिखसे हैं और राश्वा को ऐसा लगता है कि इस विषय से इनमेस पर अगर कानुन मना जाए तो लोग हित्म होगा तो वह संसत को बोच सकते हैं कि आप इस सब्जेक्ट पर कानुन बनाए ठीक है तो टूफ़टी नाइन में राश्टी महत्तो पर कानुन आने की शक्ति राश्वा को दी गई है तो आटिकल टूफ़टीन और तीन सुबारा थी वन टू यह दो आटिकल है जिसमें राश्वा को सकती बतान के है कि वो कानुन बना सकती है और संसत उसे कानुन बनाएगी ठीक है चलिए आंगे देखते हैं अगरा बशनाब का कि राजसभा की उप सभापति का निरवाचन किसके दौर आ खिजाता है ठीक है अब सभापति कौन होता है यह तो बता दिया मैंने कि जो भारत का नंदो हमारे ऊपर आश पति अन्यारी आपना उप उपराश पति condition बनाएगे ऐसे जो मैंने बता है मैंने उपरेश पति का ट्रह आँक आख दूर दौत ईसके साथी रास्वा के समवापति का भी पत कर लिया ठीक है तो ऊन्थे दूलाड तिन दो कि अब राजसभा के सदस्या निर्वाचन करते लिए राजसभाती। निर्वाचन निर्वाचन करते हैं। थोड़ा सा। कुछ अधिया निर्वाशन होता है तो कौन निर्वाशन में राजसभा के जित्ते भी सवाश होते हैं ठीक है तो उपसभपति ऐसे बना दिया जाता है बाकी आगे देखते हैं तो दोस्तों ये था हमारा राजसभा से जुड़े हुए जित्ते भी एमसी की या जित्ते भी प्रश्ट इंसपर बन सकते हैं आपके लिए वह हमने डिसकस कर लिया इस वीडियो को इस सेशन को ध्यान से कर ले आपके चल रहे एक्जामों के नजरीय से काफ अगर कुछ बनते भी होंगे तो आप इस सेशन को इस राजसभा के सेशन को अच्छे कर ले अच्छे कर ले तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स सेशन में तब तक के लिए बाबाए थैंक यू